योग एक ऐसा माध्यम है जो हमारे सरीर को स्वस्त बनाने में मदद करता है योग में सिर्फ हमारे सरीर को स्वस्त रखने की ही ताकत नहीं होती बल्कि ये हमारे सरीर को उर्जा भी परदान करता है योग के कई आसनों में से एक है भुजंगासन संस्कृत के सब्द भुजंग का आर्थ होता है सर्प और आशन का आर्थ है स्थती इस आसन को करने के लिए रीड की हड़ी सर्प की तरह लचीली हो जाती है और सरीर में गर्मी उत्पन होती है इसलिए इस आसन को भुजंग आसन नाम दिया जाता है इस आसन को करने के लिए हमें पेट के बल लेटना पड़ता है इस आसन से सरीर को सुडौल बनाने में मदद मिलती है इस आसन को कैसे और कहां करना है ये जानना बहुत जरूरी है इसलिए हम आपको बता दें कि इसे करने के लिए सर्वप्रथम सुद्धवातावरणो समतल जमीन पर आसन बिछाना चाहिए और उसके बाद पेट के बल लेट जाना चाहिए इसके बाद ये ध्यान रखें कि सांसें हमेशा सामाने रहें और सरीर की मासपेशियों के सिथिल होने तक इस स्थिती में आप लेटे रहें फिर माते को जमीन पर और हाथों को कंधों से ले जाकर इस तरह से टिकाएं कि कोहुनियां पीछे की तरफ सरीर के पास आ जाएं इसके बाद टांगों और पैरों को सीधे रखते हुए आपस में मिला लें तब धीरे धीरे सासे भरें और हाथों को जमीन पर अच्छी तरह से टिकाते हुए कंधे के साहरे नाभी तक के हिस्से को ऊपर की तरफ उठाएं और छाती को सामने की और रख दें इस दौरान गर्दन को पीछे की तरफ करते हुए उपर आकाश की और देखने का अथक प्रयास करें इस विस्तिती में यथा शक्ती रुकने के बाद शासे छोड़ते हुए धीरे धीरे पूर्विस्तिती में लौट आएं ऐसा करने से यह आपकी किड्नी के लिए अतेंत लाग भकारी भी होगा कि नेक्स्ट नाइन क्यूरियन है लेक्स की रिपोट कि अभाव कि अभाव